Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोग अपने realme c35 को iPhone में कन्वर्ट कैसे करेंगे। आप अपने फ़ोन में control center iPhone का लगा सकते हैं। आप लोग को सबसे पहले अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है control center iOS, control center iOS 15, iOS 15, यानी कि इसको आप लोगों को डाउनलोड करना है। लेकिन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 50 मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन में ये एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। एक बार चेंज करके मैं आपको दिखाऊंगा लाइव प्रूफ यहाँ पे। फिर इसके बाद आप लोग देखिएगा कैसे लग रहा है। तो यहाँ पे परमिशन मांग रहा है, control center बंद है, इसको आप यहाँ से ऑन कर दीजिए। ऑन करने के बाद बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पे स्लाइड करेंगे राइट तरफ। इसके बाद सबसे नीचे कॉर्नर में राइट साइड में इस पर क्लिक करना है नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर। इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत से ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, बट हमें यहाँ पे पोजीशन का ऑप्शन जहाँ कहीं भी दिखाई दे पोजीशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। पोजीशन के ऑप्शन पर जैसे हम लोग क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग चूज कर सकते हैं किस साइड से आप लोग अपना control center ओपन करना चाहते हैं, राइट साइड या लेफ्ट साइड। हम लेफ्ट साइड पर क्लिक कर देते हैं। लेफ्ट साइड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे होम स्क्रीन पे आते हैं। तो यहाँ पे हम जब लेफ्ट साइड से स्लाइड करते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारा कुछ control center इस तरीके से ओपन हो रहा है। प्रॉपरली आप इसमें जो भी परमिशन मांगे उस परमिशन को आप लोग अलाउ कर दीजिए ताकि आपके फ़ोन में प्रॉपरली बहुत ही अच्छे से वर्क करे। यहाँ पे कोई भी आपको परमिशन मिस नहीं करनी, सभी परमिशन को आपको अलाउ कर देना। ट्रस्टेड जो एप्लीकेशन है काफ़ी लोग इसका यूज करते हैं। आप लोगों को मैंने लाइव प्रूफ दिखाया और इसमें काफ़ी ज़्यादा सेटिंग है। इसमें अगर आप लोग कस्टमाइजेशन करना चाहते हैं कर सकते हैं। इसका जो साइज आप लोग चेंज कर सकते हैं, लेकिन लेफ्ट साइड में कहीं भी स्लाइड करेंगे तो आपका जो control center ओपन नहीं होगा। जब इसको साइज बढ़ा देंगे तो यहाँ पे एक आप लोगों को जो बॉटम दिखाई देगा जो लेफ्ट साइड में या राइट साइड का क्लिक करेंगे तो राइट साइड में, वहाँ से जब आप लोग स्लाइड करेंगे तभी आपका control center ओपन होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आप लोग जरूर करिएगा।